चलिए सर अगले पार्ट पे आ जाते हैं। देखिए अगला है लास्ट, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स और passenger free concessional rate provide by the employer engage in that business other than railway airlines. अब कई बार ऐसा होता है कि मालिक का काम ट्रांसपोर्टेशन का है सर, ट्रांसपोर्टेशन का मतलब ट्रक चलाने का है, और आप अपना घर शिफ्ट कर रहे हो। घर शिफ्ट करोगे तो सामान तो लेके जाना पड़ेगा ना, और जो सामान लेके जाओगे वो किसी ना किसी ट्रक में जाएगा। तो मालिक ने बोला भैया एक काम करो, घर का सामान हमारा ट्रक खाली रहता है, सवेरे सवेरे इस पे डलवाओ और शिफ्ट कर लेना, बड़ा जल्दी हो जाएगा। तो अगेन आपको फैसिलिटी मिल गया ट्रांसपोर्टेशन, या तो आपके सामान का, या फिर मान लो बस चलाते हैं। अब बस की हम बात करें, जैसे डीटीसी है, तो डीटीसी के अंदर जितने भी डीटीसी के स्टाफ हैं उनसे टिकट नहीं लिया जाता। ऐसे कोई बस होगा, अगर उसका स्टाफ है उसे कहीं जाना है तो उससे टिकट के पैसे, तो आपका जो मालिक है वो काम ट्रांसपोर्टेशन वाला ही कर रहा है, आपको फैसिलिटी भी कौन सा दे रहा है, वो ट्रांसपोर्टेशन वाला, उसके लिए है। ये रेलवे में और एयर में एप्लीकेबल नहीं होगा। ध्यान से देखिए, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स और पैसेंजर फ्री कंसेशनल, या तो फ्री में बोल दिया गया, मान लो आपका ऑनर है, आप टिकटिंग करते हो, मैं आसपास की बात बोलूँ तो यहाँ पे एक विवेक ट्रेवल है, देखा होगा जो इधर से जाते होंगे, सुना होगा विवेक ट्रेवल के नाम से, और भी बहुत सारे ट्रेवल है, जैसे मेक माई ट्रिप बोल लेते हैं, ये तो सबने सुना होगा। उनका बस का भी फैसिलिटी, आप वहाँ पे काम कर रहे हो, काम करने के बाद भैया आपको जाना है दिल्ली से मान लेते हैं शिमला, बस से दिल्ली से शिमला जाना है, आपने उनसे बात किया, बोला कि भैया नॉर्मल पैसेंजर से लेते हैं हज़ार रुपये, तुम एम्प्लॉई हो, मेक माई ट्रिप में काम करते हो, आपसे दो सौ लेंगे, तो आपको बेनिफिट कितने का मिल गया, आठ सौ आपके सैलरी में टैक्सेबल। समझे बात? क्या बोला गया, आप तो भैया यहीं पे काम करने वाले हो, आप तो फ्री में जाओ घूम के आओ, आपसे क्या पैसा लेने, तो पूरे हजार रुपए टैक्सेबल हो जाएँगे। लेकिन ये रेलवे और एयरलाइंस पे एप्लीकेबल नहीं है ये वाला रूल। सर कहता है taxable value, value of which services offer to general public, normal public को जितने का दिया जा रहा है वो आपका टैक्सेबल वैल्यू होगा, और उसमें से माइनस कर दिया जाएगा which amount recover from you. समझ में आई बात आपको? कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं? चलिए सर आगे चलते हैं। मेडिकल फैसिलिटी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसको तो चार्ट से ही कराना पड़ेगा मुझे, अभी medical facility चार्ट में कर लेंगे। पेमेंट एनुअल प्रीमियम, चलिए सर ये तो जरूरी है। क्या था सर ये? ये था medical facility, ध्यान दीजिएगा, medical facility. सर एक मेडिकल अलाउंसेस था वो फुल्ली टैक्सेबल होता है, ये है फैसिलिटी। अब medical facility की अगर हम बात करें तो आपका इलाज सर दो जगह हो सकता है। सर दो जगह कहाँ? या आपका ट्रीटमेंट हो सकता है इन इंडिया, या आपका ट्रीटमेंट हो सकता है आउटसाइड इंडिया। सर अगर हम इन इंडिया की पहले बात कर लेते हैं, हिंदुस्तान में ही आपका इलाज हो रहा है, अगर इन इंडिया में टैक्सेबल होगा तो या तो आप सरकारी हॉस्पिटल में करवाओगे या फिर आप ऑनर के हॉस्पिटल में करवाओगे, या फिर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में करवाओगे।
सर अगर सरकारी हॉस्पिटल में कराते हो इलाज तो बताइए मुझे, सरकारी हॉस्पिटल में कराते हो तो पैसा लगता है? नहीं लगता, तो आपके सैलरी का पार्ट ही नहीं है। मालिक के हॉस्पिटल में कराओगे तब भी पैसा नहीं लगेगा। इसको इसलिए रखा गया भैया लाइफ की बात है तो इसको एग्जेम्प्ट कर दिया सरकार ने। अब प्राइवेट हॉस्पिटल में दो पार्ट हो सकता है, या तो आपने मेडिक्लेम के थ्रू कराया होगा, मेडिक्लेम जानते होगे, या फिर आपने नॉर्मली करा लिया होगा। यहाँ पे दो बातें हो सकती है, या तो आपने अपना इलाज करवाया होगा जब आपका इंश्योरेंस होगा, या आपके पास इंश्योरेंस नहीं होगा। अगर आपका इंश्योरेंस हुआ तो इसका प्रीमियम या तो मालिक भर रहा होगा या आप भर रहे होगे, दो ही बात हो सकती है। तो कोई भी भर रहा हो, यहाँ पे ट्रीटमेंट में जो खर्चा हुआ वो एग्जेम्प्ट होगा, नॉट टैक्सेबल। सर अगर आपने इंश्योरेंस नहीं लिया तो खर्चा बहुत आने वाला है। अब खर्चा आएगा या तो आप खुद करोगे या मालिक करवाएगा। अगर आप सेल्फ करते हो तो आपका परक्विजिट किस बात का, भैया मेरा पैसा जहाँ मर्जी खर्च करूँ, नॉट टैक्सेबल। अगर ऑनर करवाता है तो यहाँ पे जितना income tax कमिश्नर अप्रूव्ड कर दे एग्जेम्पशन के लिए वो टैक्सेबल नहीं होगा। अगर आपने बहुत डिसीज था और बाहर ट्रीटमेंट करवाया, मालिक ने पैसे दे दिए, आपसे इनकम टैक्स ऑफिसर ने बुला के पूछा, इनकम टैक्स कमिश्नर ने, भैया आपने कराए तो ये आपके सैलरी का पार्ट है। आपने उसको एक्सप्लेनेशन दिया कि भैया ऐसा नहीं है, इतनी हैवी बीमारी है, आप तो इस पे भी पैसे ले रहे हो, अगर ऐसा रहा तो आगे से मालिक भी नहीं देगा, ये दिक्कत रहेगा। कमिश्नर को दया आ गई, उसने बोला चलो ठीक है, बीस लाख का खर्चा हुआ है ना, हम अठारह लाख रुपए मा-, तक माफ़ करते हैं, दो लाख जोड़। तो जितना अप्रूव्ड इनकम टैक्स कमिश्नर करेगा वो एग्जेम्प्ट और बैलेंस विल बी टैक्सेबल। यानी जब ऑनर करवाएगा तो दो बातें निकल के आई, जब ऑनर करवाएगा दो बातें निकल के आई, या तो कमिश्नर income tax, मैं अथॉरिटी वर्ड यूज कर लेता हूं, अथॉरिटी, ठीक है ना, income tax अथॉरिटी वर्ड इस्तेमाल कर लिया, बाकी लॉ में कमिश्नर लिखा है। जो पार्ट income tax अथॉरिटी या इनकम टैक्स कमिश्नर ने अप्रूव्ड कर दिया वो क्या होगा सर, और जो नॉट अप्रूव्ड है वो वाला हिस्सा क्या हो जाएगा सर, टैक्सेबल। कहानी समझ में आई आपको सर? कहानी समझ में आ गई? इसलिए मैंने चार्ट बना लिया, वहां बाद में पढ़ लेंगे क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है यहाँ। ये तो भारत में इलाज करवाया तब हो गया। अब एक एक करके समझ लेते हैं सर, टैक्स ट्रीटमेंट को क्या कहा गया, कैसे कैसे करना है समझ लेते हैं। सर ट्रीटमेंट इंडिया में हो रहा है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हो रहा है, तो भैया हमारा पैसा नहीं लग रहा, सैलरी की क्या बात है, मालिक क्या कराएगा हम खुद करा लेंगे जाके। अगर ऑनर का हॉस्पिटल है, फोर्टिस में काम कर रहे हो और फोर्टिस के अंदर ही आपका ट्रीटमेंट चल रहा है, आपके फैमिली मेंबर का ट्रीटमेंट चल रहा है, तो फिर भी नो टैक्सेबल। अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में करवाते हो तो इंश्योरेंस करवाया है तो इंश्योरेंस में तो भैया पूरा एग्जेम्प्ट होता है, वो तो इंश्योरेंस कंपनी भरेगा, आपने तो कुछ पेमेंट ही नहीं किया। अगर इंश्योरेंस नहीं है तो सेल्फ करवाते हो तो ऐसे सिचुएशन में मालिक अगर सेल्फ करवाया तो आपके जेब से पैसा गया, जमा पूंजी आपके निकल गए, तो किस बात का टैक्सेबल। अगर मालिक ने करवाया तब देखना पड़ेगा इनकम टैक्स कमिश्नर ने, इनकम टैक्स चीफ ऑफिसर ने, इनकम टैक्स अथॉरिटी ने कितना अप्रूव्ड कर दिया, वो एग्जेम्प्ट, बाकी का जो नहीं अप्रूव्ड हुआ वो फुल्ली। बात समझ में आई? यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाते हैं इंडिया से बाहर चलते हैं इलाज कराने। जब आउटसाइड इंडिया जाओगे इलाज कराने आप, हो सकता है ना कुछ ऐसे बीमारी होती है जिसका इंडिया में अगर नहीं है, वैसे तो सारी बीमारी का है, लेकिन कुछ ऐसी बीमारी है जिसका इंडिया में इलाज नहीं है, तो आप इंडिया से कहाँ जा रहे हो, बाहर, और पैसा मालिक दे रहा है आप। सिंपल सी बात है, पैसा कौन दे रहा है, मालिक दे रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे दो तरीके के खर्चे आते हैं, एक हॉस्पिटल का खर्चा और रहने का खर्चा, और एक किराया का खर्चा, ठीक है ना, एक एयर टिकट का खर्चा, या जो भी जा रहे हो आउटसाइड इंडिया कहीं भी हो सकता है, नेपाल भूटान भी जा सकते हो आप, तो आउटसाइड इंडिया जाओगे, एक जाने आने का किराया, ट्रेवल का कॉस्ट, और एक वहां रहने का और हॉस्पिटल का खर्चे, दो खर्चे हो गए। तो पहले हम बात कर लेते हैं ट्रेवल का कॉस्ट, यानी एयर की कॉस्ट कर लेते हैं हम। एयर लिख देता हूं, एयर टिकट। हालांकि लॉ में एयर टिकट नहीं लिखा, ध्यान रखना, कहीं बोलो एयर टिकट पे ही मिलता है सर, बस से जाएंगे तो नहीं होगा, हो सकता है, मैं एयर टिकट लिख रहा हूं। अब ऐसे सिचुएशन में आपसे देखा जाएगा, आपका चेक किया जाएगा सर।
चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में और इसमें फर्क क्या है? वो भैया पैसा दे देते हैं हाथ में, यहाँ पे मालिक पैसा नहीं देगा, वहाँ इलाज करवा देगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे, चलिए। जब आपको एयर टिकट की बात चल रही है तो किराया आपका एग्जेम्प्ट होगा तभी जब आपका यहाँ पे gross total income, gross total income याद रखना जीटीआई अगर दो लाख रुपए से कम है तो तो एग्जेम्प्ट है सर, अगर दो लाख से एक्सीड होगा तो टैक्सेबल। अब हम बात करें जाने में भी दो व्यक्ति जाएँगे, एक आप जाओगे, एक आपको संभालने वाला भी होना चाहिए, उसके भी कॉस्ट की बात हो रही है। ऐसे हॉस्पिटल के अंदर भी एक आपका ही रहेगा हॉस्पिटल का, और रहने में दोनों का हो जाएगा। तो यहाँ पे लॉ ने क्या बोला, जीटीआई। जीटीआई का मतलब gross total income. Gross total income आपका दो लाख रुपए से ज्यादा है तो आपका क्या होगा, एक फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा सर किराया। अगर दो लाख रुपए से कम है तो क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। यानी आपका जीटीआई क्या होता है सर, जीटीआई यानी कहीं से भी इनकम नॉट एक्सीड दो लाख, यहाँ दो लाख की लिमिट रखी गई है। अगर जीटीआई नॉट एक्सीड दो लाख से है तो सर एग्जेम्प्ट है। तो क्या है, अगर जीटीआई दो लाख रुपए से ज्यादा हो रहा है तो क्या है, फुल्ली टैक्सेबल। इस बात का याद रखना, दो लाख से नॉट एक्सीड का है तो एग्जेम्प्ट है, यानी इससे ज्यादा होगा तो। अब बात करते हैं हॉस्पिटल के खर्चे की। सर हॉस्पिटल में जाओगे, इलाज करवाओगे और plus residence, plus residence, hospital के साथ रहने का खर्चा। यहाँ पे आरबीआई, अब देखो income tax वाले नहीं यहाँ आते, यहाँ पे आ जाते हैं, एंट्री हो जाती है आरबीआई की। कहता है आरबीआई ने जितना अप्रूव्ड किया है, आरबीआई ने जितना अमाउंट सेंक्शन के लिए परमिशन दे रखा है, क्योंकि भैया बाहर जाओगे ना तो डॉलर लगेंगे, करेंसी चेंज होगा, तो जाना किसके पास पड़ेगा। देखो टिकट कराओगे डॉलर नहीं लगेगा, मेरे को यूएसए जाना है, मैं इंडिया की करेंसी में बुक कर लूँगा फ्लाइट, लेकिन यूएसए पहुँचने के बाद हॉस्पिटल का बिल पेमेंट में कौन आ जाएगा, करेंसी, डॉलर, पाउंड। तो डॉलर के केस में जो आरबीआई अप्रूव्ड करेगा वो एग्जेम्प्ट होगा। वो सर सारा का सारा, यह है पूरी कहानी medical facility, इसलिए मैंने चार्ट बना दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। इसके बाद बस थोरली रीड कर लेंगे जो मैंने नोट्स में डाला हुआ है। वहां चार्ट नहीं बनाया ऑल्दो, लेकिन लिखा हुआ सारी बातें मैंने। क्लियर है यहाँ तक? आपकी किताब में भी मिल जाएगा। यानी फटाफट से क्विकली एक बार पढ़ लेते हैं और फिर आ जाते हैं। देखिए सर medical facility क्या बात करता है, कहता है sir medical facility and its taxability की क्या बात करता है। मेडिकल ट्रीटमेंट हॉस्पिटल में अगर होगा, कौन से हॉस्पिटल में sir? Any hospital maintain by, maintain by क्या होगा? यही मैंने बताया। मेडिकल ट्रीटमेंट चलेगा कहाँ पे? सरकारी हॉस्पिटल, डिस्पेंसरी में, तो ऐसे सिचुएशन में not taxable. Medical treatment hospital approved by chief commissioner, income tax वालों ने अप्रूव्ड कर दिया तो not taxable. Health insurance premium paid reimburse by the employer to employee and his family member, तो ये भी हमारा नॉट टैक्सेबल रहेगा। मैं इसके ऊपर अभी हैशटैग लगा लेता हूँ, इसमें भी दो कंडीशन आएंगी, अभी आगे आ जाएगा। Medical treatment hospital situated outside India, following is nature of expenditure taxable. एक तो मेडिकल ट्रीटमेंट का चलेगा भैया, ट्रीटमेंट का मतलब हॉस्पिटल का खर्चा, तो एग्जेम्प्ट कितना होगा? अप टू आरबीआई की बात कही गई है। अब सर चलो ट्रीटमेंट हो गया तो अब बात कर लेते हैं ट्रैवलिंग का। ट्रैवलिंग समझ रहे हो? ट्रैवलिंग के खर्चे के लिए यानी किराया फ्लाइट का, अगर जीटीआई आपका इक्वल टू दो लाख है, however if GTI taxable if आपका दो लाख रुपए से, सर जीटीआई का मतलब क्या है? सर जीटीआई का मतलब है टोटल इनकम, यानी सैलरी से इनकम, एचपी से इनकम, सीजी से इनकम, अदर सोर्स से इनकम, पीजीबीपी से इनकम, सबको जोड़ने के बाद उसे बोलते हैं GTI gross total, deduction minus नहीं करना है, ठीक है। चलिए आगे कहता है रहने का खर्चा, स्टे कॉस्ट, कौन कौन रहेगा भैया? एक रहेगा पेशेंट और एक अटेंडेंट। अटेंडेंट कौन होता है? जो उसका देखभाल करेगा। आरबीआई ने जो अप्रूव्ड किया है उसी की बात कही गई, कोई दिक्कत? यही बताया चार्ट में। छठा पॉइंट आ जाता है main, payment of annual premium employer personal accidental policy के लिए करेगा एम्प्लॉयर, देन नॉट टैक्सेबल। अब दो तरीके के इंश्योरेंस होगा, एक होता है हेल्थ इंश्योरेंस, एक होता है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस। कई बार जो एड आता है ना, एड आता है आपका हमेशा एक्सीडेंटल के लिए, एक रुपए से भी कम में इंश्योरेंस। और गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने कहा तीन रुपए में पांच लाख रुपए का इंश्योरेंस, आप खुश, तीन लाख रुपए दे दो पांच लाख का इंश्योरेंस हो जाए, क्या दिक्कत है? तीन रुपए महीने में, वो एक्सीडेंटल होता है सर।
मतलब आप जा रहे थे कहीं, एक्सीडेंट हो जाए और एक्सीडेंट में हाथ पैर टूटने का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, मरना पड़ेगा वहाँ, तब मिलता है क्लेम। तो एक्सीडेंटल अगर होता है और एम्प्लॉयर, इसका कॉस्ट बहुत नॉमिनल होता है। आप रेलवे में जाओगे ना, रेलवे की टिकट के अंदर देखना, यहाँ से कहीं भी जा रहे हो, आपका पॉलिसी, इंश्योरेंस पॉलिसी ऐड होगा, कितना? पचास पैसा, एक रुपया। यानी जब आप ट्रेवल कर रहे हो या कोई भी ट्रेवल कर रहा है, बीच में ट्रेन के साथ कोई हैपनिंग हो जाए और वहाँ डेथ हो जाए, तब आपको इंश्योरेंस कंपनी पांच लाख छह लाख रुपए। तो देखो इंश्योरेंस कितना नॉमिनल है और वो सर्टेन ट्रेवल के लिए होता है। और एक बात बताऊं, जितने भी आपके डेबिट कार्ड होते हैं ना, जिसके पास प्राइवेट बैंक का डेबिट कार्ड है, बैंक के अंदर अकाउंट है, उनका एक्सीडेंटल इंश्योरेंस तो होता ही होता। तो बोला गया अगर मालिक ने आपका एक्सीडेंटल इंश्योरेंस करा रखा है, उसका प्रीमियम पेड कर रहा है तो एग्जेम्प्ट है। अगर मालिक ने नॉर्मल इंश्योरेंस करा रखा है मेडिक्लेम वाला, तो वो सर आपके सैलरी में जाकर जुड़ जाएगा, फुल्ली टैक्सेबल। सर इंश्योरेंस की भी दो कैटेगरी हो गया, एक हो गया मेडिकल और एक हो गया मेडिकल वाला क्या हो जाएगा फुल्ली, और एक्सीडेंटल वाला एग्जेम्प्ट। एक हो जाता है एलआईसी, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, वो फुल्ली टैक्सेबल है, उसका तो कोई मतलब ही नहीं है, लेना देना नहीं है वो, क्योंकि उसके पैसे तो वापसी, यानी जो ये मेडिकल वाला इंश्योरेंस इसके पैसे वापस नहीं मिलेंगे। दस हजार रुपए का इंश्योरेंस कराओ, आप बीमार पड़ गए तो पैसा मिलता है हॉस्पिटल का, बीमार नहीं पड़े तो दस हजार रुपए वापस नहीं मिलेगा, भूल जाओ वो। लेकिन लाइफ इंश्योरेंस वाले में क्या है, पचास हजार रुपए पेमेंट किया, बीस साल बाद आपको वापसी मिल जाता है, ये फर्क रहता है। ठीक है सर। कहता है reimbursement of medical expense fully taxable. कोई भी मेडिकल एक्सपेंस आपको रीएम्बर्समेंट होता है, रीएम्बर्समेंट का मतलब क्या होता है सर, आप गए इलाज कराए, हॉस्पिटल में एडमिट हो गए, मालिक आया अच्छा इलाज हो गया, चलो ये लो पांच हजार रुपए लो, जो खर्चा होगा कर लेना, मालिक ने हॉस्पिटल का बिल पे कर दिया। तो या फिर ऐसा हुआ आप गए और तीन दिन का आपने एब्सेंट कर लिया, हॉस्पिटल क्यों नहीं आ रहे थे, डेंगू हो गया, अच्छा डेंगू हो गया, कौन से हॉस्पिटल में थे, यहीं था, कितना खर्चा हो गया, पचास हजार, बिल दिखाओ, बिल दिखाया आपको, उसने दे दिया ये ले पचास हजार रुपये, अब खुश, ज़्यादा टेंशन मतलब रेगुलर काम। तो ये होता है रीएम्बर्समेंट, यानी बीमारी पे आप एडमिट हुए, हॉस्पिटल में अपने पॉकेट से पैसे दिए और उसका बिल मालिक को दिया, मालिक ने उसके पैसे आपको दे दिए, दैट्स कॉल्ड रीअम्बर्समेंट। तो अगर रीएम्बर्समेंट कोई मालिक कर रहा है इस प्रकार से तो आपका फुल्ली टैक्सेबल। तो ये पॉइंट ज्यादा पूछा जाता है रीएम्बर्समेंट। हालांकि मैं exam oriented point of view से बोलूं तो medical facility का बहुत कम पूछा जाता है, बस एक रीएम्बर्समेंट वाला पॉइंट हर बार पूछा जाता है। तो रीएम्बर्समेंट सर हर जगह टैक्सेबल है। पहले पुराने क्वेश्चन में देखोगे टेन ईयर में तो वैसे मैंने अपडेट कर दिया, किसी के पास दूसरी बुक हो, पहले पंद्रह हजार रुपए तक का एग्जेम्पशन मिला करता था, वो खत्म कर दिया गवर्नमेंट ने, उसके बदले पचास हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया है गवर्नमेंट, ठीक है ना। तो किसी के पास पुरानी बुक हो सकती है, पढ़ रहा हो बच्चा तो परेशान हो जाए, सर ने तो बताया टैक्सेबल, यहाँ तो पंद्रह हजार एग्जेम्पशन, तो कंफ्यूज नहीं हो। तो लीजिए सर ये खत्म, आ जाते हैं लीव ट्रेवल कंसेशन, हमने कर लिया था, journey through air rail bus वगैरह ये सब हो चुका है। मोटर कार, हो गया मोटर कार, वही एम्प्लॉयर एम्प्लॉय हमने देख लिया था मोटर कार नौ सौ रुपये महीने के हिसाब से ड्राइवर का, बाकी सारा। अब कुछ टैक्स फ्री परक्विजिट्स है, टैक्स फ्री मतलब टैक्सेबल नहीं होगा, ये भी जानना जरूरी है, जो कि लास्ट है एक तरीके से हमारा। सर टैक्स फ्री परक्विजिट्स में क्या है सर? Medical facility, कहता है the value of medical treatment provided by the employer member of family in hospital, dispensary, nursing home maintain by the employer. मतलब वही वाली पॉइंट को घुमा फिरा के यहाँ डाल दिया है, जो मैंने बोला था ना नॉट टैक्सेबल। अगर आप इलाज सरकारी में करवाते हो या मालिक का आपका हॉस्पिटल है तो आपके टैक्सेबल नहीं होगा। ट्रेनिंग ऑफ एम्प्लॉय, सर पता था, इसको अलग पॉइंट में डाल दिया ताकि याद रहे, ट्रेनिंग करेंगे एम्प्लॉय का तो वो भी टैक्सेबल नहीं होगा। यूज हेल्थ क्लब स्पोर्ट्स, इस ये भी टैक्सेबल नहीं होता। वहाँ याद होगा जब मैंने करवाया था तो वहाँ पे हेल्थ क्लब और स्पोर्ट्स का टैक्सेबल नहीं, क्यों ये इसलिए गवर्नमेंट ने कर दिया भाई हेल्थ क्लब देंगे, योगा योगा में जाएगा, फिट रहेगा, तो वैसे हॉस्पिटल हॉस्पिटल कम खुलवाना पड़ेगा हमें, ये एग्जेम्पशन में डाल। एक्सपेंस ऑन टेलीफोन, टेलीफोन के खर्चे का बिल भी एग्जेम्प्ट होता है, ध्यान रखिएगा। टेलीफोन अलाउंसेस फुल्ली टैक्सेबल होता है, टेलीफोन परक्विजिट्स फुल्ली एग्जेम्प्ट होता है, इस बात का ध्यान रखना है। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, सर एम्प्लॉयर कहां पे? Employer contribution superannuation fund, इसकी बात करेंगे हम। Employee provide to the contribution not exceed साढ़े सात लाख, साढ़े सात लाख रुपए से ज्यादा का अगर कंट्रीब्यूशन नहीं किया हुआ है। सुपर एनुएशन फंड क्या होता है हम इसकी बात करेंगे। देखो मैंने प्रोविडेंट फंड बताया, रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड, अनरिकॉग्नाइज। एक मैंने सुपर एनुएशन फंड नहीं बताया और एक स्टैचुरी प्रोविडेंट फंड नहीं बताया। दो प्रोविडेंट फंड मुझे डिडक्शन वाले चैप्टर के अंदर लेके जाना है, इसलिए मैंने नहीं बताया, और एग्जाम में बहुत कम रेयर पूछा। चलिए सर और क्या है sir? Premium paid by the employer, accident policy अभी बताया था, वही घुमा फिर आगे आ गया। अकोमोडेशन इन रिमोट एरिया, याद होगा मैंने बोला था कि अगर आपको रिमोट एरिया में पावर जनरेशन वाले में आपको घर दिया जाए रहने के लिए तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, वही पॉइंट यहाँ पे फिल्टर करके लिख दिया गया है। चलिए सर रिटायरमेंट बेनिफिट क्या है? रिटायरमेंट बेनिफिट में ग्रेजुएटी क्लियर है, कवर्ड नॉट कवर्ड, ये हम कर चुके हैं, पूरे चार्ट के अंदर मेंशन है, ये सभी को मिल जाएगा। ट्रीटमेंट ऑफ प्रोविडेंट फंड कर लिया था, रिकॉग्नाइज अनरिकॉग्नाइज, जो 1961 एक्ट में कवर्ड है नहीं है, अलाउड नहीं, ये सारी बातें मैंने लिख रखी है, आपको पहले भी चार्ट करवा दिया है, सैलरी का मीनिंग सब कुछ मैंने प्रॉपर तरीके से डिफाइन किया हुआ है। अमाउंट विड्रॉन अनरिकॉग्नाइज फंड से क्या होता है तब भी बता दिया गया है। पेंशन भी कर लिया है सर, पेंशन में कोई दिक्कत, कोई टेंशन नहीं है पेंशन में, नहीं है सर। आ जाइए एनपीएस, एनपीएस हम बाद में करेंगे, ये हमारा 80 C C D one B का पार्ट है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसलिए मैंने डिडक्शन वाला नहीं कराया। तो एनपीएस एनपीएस सरकारी योजना का है, न्यू पेंशन स्कीम बोलते हैं इसको, एनपीएस के नाम से भी जाना जाता है, दस परसेंट एम्प्लॉयर देता है। तो eighty C C D two और eighty C C D one और eighty C C D one B, तीन सेक्शन है। मैं एटी सी के सीक्वेंस में ही करवाऊँगा, तो अभी मैं इसकी चर्चा भी नहीं कर। लीव एनकैशमेंट करा दिया था, चार बातें थी यहाँ पे, unused, used, availed, unavailed. Sir ये पूरी तरीके से सैलरी इससे बाहर कितने पेज का है सर, देख लेते हैं। सर ये मात्र दस पेज का है और बड़ा बड़ा लिखा हुआ है इसलिए दस पेज का है, छोटा लिखूँगा तो तीन चार पेज में हो जाए। दस पेजेस का है, इसके अंदर पूरे सैलरी के नोट्स हैं, एप्लीकेशन के अंदर जितने बच्चे हैं सबके लिए मैं अपलोड कर दूँगा, और जितने बच्चे भी हैं जो ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, बाकी टेन ईयर के अंदर ऑलरेडी मैं इनकॉर्पोरेट कर चुका हूँ। नए वाला amended ten year, amended ten year क्यों बोल रहा हूँ सर, आप देखिए कुछ ना छोटी छोटी सी देखो बुक मैं बनाता हूं हर बार, गलती हो जाती है। कैसे गलती हो जाती है सर बुक बनाते हो हर बार तो? या तो मेरे से गलती हो जाती है या फिर टाइपिंग वाले से गलती हो जाती है। वो गलती होता है टाइपिंग एरर या फिर थोड़ा सा मिस। जैसे यहाँ पे 371 है और इसका 372 कर दिया, जबकि इसका होना चाहिए 372, ये मैंने नए वाले में करेक्शन लगवा दिया, समझ रहे हो ना। तो नए वाले टेन ईयर का मतलब है छोटे छोटे जो एरर थे वो करेक्ट कर दिए। दूसरा सबसे मेजर चेंजेस जो मैंने उसमें किया है, जो कैपिटल कैपिटल गेन का था, कैपिटल गेन के अंदर इंडेक्सेशन लगता है, वो सारे इंडेक्सेशन रिवाइज कर दिए नए वाले टेन ईयर में। अब बच्चे बोलेंगे सर पुराने वाला हमने खरीद लिया, हमारा तो बेकार हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, सेम ही है, बस थोड़े थोड़े ऑल्टर किए। मैं एक दो दिखा दूँगा आपके क्लास में, आपके कुलिक कोई स्कूल में, कॉलेज में, कहीं भी आपके लेते हैं, आप मैच कर लेना, बिल्कुल सेम रखा है। अगले साल पूरा रिवाइज करने वाला हूँ, तो इस साल के लिए मैंने ज़्यादा रिवाइज नहीं किया है। ये फाइनल रिवीजन दिया था मैंने टेन ईयर को, मार्केट में अवेलेबल होगा। नए वाले और पुराने वाले का पहचान क्या है, नए वाले में फ्रंट पे जो है इमेज लगवाया हुआ है दोनों, प्रोग्राम वाले में भी ऑनर्स वाले में भी। पुराने वाले में बैक में लगवाया हुआ था मैंने, कहाँ है पुराना वाला मेरे पास, ये रहा। पुराने वाले का पहचान ये सर, पुराने वाले में बैक में था वीडियो से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, नए वाले में फ्रंट पे ही दे दिया है क्यूआर कोड और फ्रंट में ही बोल दिया कि वीडियो मिल जाएगा आपको। कुछ बच्चे कहते हैं सर टेन ईयर के वीडियो जो होंगे, देखो टेन ईयर के अंदर नोट्स हैं, आपको तो ऑलरेडी मिल रहा है, बुक के क्वेश्चन भी आपको ऑलरेडी मिल रहा है, तो आपको कोई टेन ईयर के अंदर खरीदोगे तो कोई क्यूआर कोड करके कोई वीडियो खरीदने की आवश्यकता नहीं है, आपको सब कुछ इसी कोर्स के अंदर डिलीवर किया जाएगा। हाँ, लेकिन हार्ड कॉपी आपको खरीदना होगा, वो मैं नहीं दे सकता।
ठीक है ना? वो चीज़ ध्यान रखना है आपको। बाकी एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी जैसे रहेगा वो रहेगा। तो आज मैंने ये करवा दिया, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं दूँगा एक से लेके दस, एक से लेके नौ क्वेश्चन देते हैं टेन ईयर में से, सभी टेन ईयर खरीद लेंगे, एक से लेके नाइन तक आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने हैं। सर टेन ईयर के अंदर दो कैटेगरी कर रखा है, एग्जामिनेशन पेपर और प्लस में आपका है एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जिसके पास होगा वो देख सकते हैं। सर कौन सा टेन ईयर है? शिवदास का टेन ईयर है, शिवदास का। मैं फोन नंबर भी नियर बाय किसी शॉप पे जाओगे और बोल दोगे सर शिवदास का टेन ईयर दे दो, इजीली अवेलेबल हो जाता है बुक शॉप पे जाके, या फोन नंबर दे दूँगा जिनके एरिया में अवेलेबल नहीं है। ऑनर्स का बच्चा, प्रोग्राम का बच्चा, कोई भी हो। देखिए सैलरी के अंदर सबसे पहले सैलरी के अंदर मैंने पूरे चार्ट डलवा दिए हैं, उसके बाद सैलरी के दो हिस्से कर दिए, रिटायरमेंट वाले क्वेश्चन को अलग कर दिए ताकि जब बच्चा करे तो रिटायरमेंट रिटायरमेंट वाले प्रोविजन को याद रखे, और नॉर्मल परक्विजिट्स और अलाउंसेस को मैंने अलग कर दिए हैं। तो पहले परक्विजिट्स अलाउंसेस वाले सारे क्वेश्चन करो ताकि रिटायरमेंट वाला ग्रेजुएटी, पीएफ और, और पेंशन ये सब याद ही ना रखना पड़े, ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए। तो इसको दो सेशन में मैंने बांट दिए हैं। आपको जो करना है ना, अभी रिटायरमेंट वाला नहीं करना, आपको एक से लेके नाइन तक क्वेश्चन ट्राई करना है ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम के साथ, एक से लेके नौ तक, चाहे बच्चा ऑनर्स का हो चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, दोनों आपको ट्राई करना है, ठीक है। इस चार्ट के अंदर मैंने कुछ दे दिया, सब कुछ दे दिया, मैंने कुछ चीजें नहीं छोड़ा। मुझे लगा था मैंने हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जज वाला छोड़ा हुआ, नहीं, वो भी मैंने दे दिया, अलाउंसेस के अंदर दे रखा है।